तो नमस्कार दोस्तों, मैं लवी ठाकुर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं YouTube channel West Delhi property के अंदर। और West Delhi Property इस बार आपके लिए एक बहुत ही शानदार कंस्ट्रक्शन क्वालिटी की बिल्डिंग दोस्तों लेके आई है, जो कि रहने वाली है दिल्ली शहर के अंदर। और दिल्ली शहर के अंदर अगर बात करेंगे उत्तम नगर वेस्ट मेट्रो की लोकेशन में है। डिस्टेंस की बात करेंगे तो एक से सवा किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपकी दोस्तों बिल्डिंग रहने वाली है। इंटरनल फ्लैट दिखाने से पहले अगर हम बात करेंगे इसे आउटर साइड की, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो आपके बिल्डिंग के एल टाइप के जो रोड है, यहाँ पे आपको मिल जाता है तकरीबन 20 से 25 फीट का ये रोड है, जहाँ से आपका फोर व्हीलर एंट्री करेगा। इसी रोड से आप बिल्कुल स्ट्रेट जाना है, कहीं नहीं मुड़ना है, जो जो कि आपको कनेक्ट करेगा पिलर नंबर 706 के ऊपर। दूसरी गली आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी तकरीबन 18 से 20 फीट की ये गली आपकी रहती है। तो ये दोनों सड़कें मिला के जो एल टाइप की बिल्डिंग है आपके दोस्तों ये रखी गई है, जो कि बहुत ही शानदार इंटीरियर इसका हमने डिज़ाइन किया है। देख सकते हैं कि कितना शानदार लग रहा है। ब्लैक अपना ब्लैक ग्लास इसमें हमने वर्क किया है टाइल्स के ऊपर। प्लस आप देख सकते हैं कि कितना शानदार इसका एक्सटर्नल वर्क लग रहा है दोस्तों, बहुत ही शानदार इसका फ्रंट एलिवेशन है। और फ्रंट एलिवेशन के साथ साथ अगर मैं बात करूंगा आपके इस फ्लैट के अंदर, तो एल टाइप बालकनी मिल जाती है, जो कि मैं आपको फ्लैट के अंदर से दिखाऊंगा। बाहर की लोकेशन आपने देख ली है, जो भी रोज़मर्रा की शॉप्स है आपको इस रोड के ऊपर मिल जाती हैं। अगर बात करते हैं आपकी कार पार्किंग को लेके, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि दो बड़े बड़े गेट हैं। ये आपका बाइक्स बाइक एंट्री के लिए प्लस पैदल एंट्री के लिए है। साथ में जो बड़ा गेट लगा हुआ है ये आपकी कार एंट्री के लिए बन जाता है। अंदर से पार्किंग पार्किंग की बात करेंगे दोस्तों, तो ये ये है आपकी पूरी की पूरी कार पार्किंग है, जहाँ से आप बड़े आसानी से दोस्तों अपनी कार खड़ी कर सकते हैं। लिफ्ट का काम ऑलरेडी रनिंग में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा सामान लिफ्ट का पड़ा हुआ है, कैबिन पूरा बन चुका है, वायरिंग सब कुछ डल चुकी है, प्रॉपर काम है, कैबिन बन के पूरा तैयार हो चुका है। तो ये था बिल्कुल आपकी बिल्डिंग का रहने वाला आउटसाइड लोकेशन, क्योंकि बड़े सारे कमेंट्स आते थे कि दोस्तों कि अंदर से तो आप फ्लैट बहुत अच्छे अच्छे दिखाते हो, लेकिन आउटसाइड में लोकेशन कैसी रहने वाली है, तो वो मैं आपको इस बिल्डिंग के अंदर दिखा रहा हूँ कि आउटसाइड में जो मैंने आपको दोनों सड़कें दिखा दी हैं कि काफ़ी चौड़ी रहने वाली है, जो कि यहाँ से आपका व्हीकल बहुत आसानी से आ जाएगा। दोस्तों आप फटाफट से ज़्यादा देर ना करते हुए चलते हैं अपने three B H K L type corner के अंदर, जो कि आपको मिलने वाला है बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। प्राइस का रहेगा वो हम देखेंगे फ्लैट देखते देखते। के बाहर का ये दोस्तों आपका रहता है लॉबी के एरिया, जो कि आपका कॉमन स्पेस रहता है, जिसके अंदर आपका स्टेयरकेस, लॉबी और लिफ्ट सेक्शन, ये तीनों चीज़ें आपकी कॉमन स्पेस के अंदर आती है। लॉबी एरिया के अंदर आप देख सकते हैं कि हाफ टाइल्स हम आपको करवा के दे रहे हैं। अब रही बात आपके फ्लैट की, तो एक floor के ऊपर दो यूनिट्स दोस्तों आपके लिए रखी गई हैं। ये जो यूनिट रखी गई जो मैं आज आपको दिखाऊंगा three B H K L type corner की है, और जो पीछे की तरफ यूनिट है फ्रंट साइड में है ये भी, क्योंकि एल टाइप की बिल्डिंग है तो ये टू बी एच के का फ्लैट है। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो कि three B H K L type corner आपका किस डिज़ाइन से किस तरीके से डेकोरेट किया गया है, वो हम चलते हैं फ्लैट के अंदर।
तो ये दोस्तों एंट्री कर ली हमने फ्लैट के अंदर। अब फ्लैट के अंदर सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जो एंट्री डोर की अगर हम बात करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं तकरीबन आठ फुट की चौखट है और चौखट के साथ हम आपको जो वुडन का बहुत ही शानदार लॉक हैंडल के साथ डोर लगा के दे रहे हैं। यहाँ से इसको कर देते हैं क्लोज। अब क्लोज के साथ साथ दोस्तों इसके अंदर हम ना बड़ी सिंपल सी लैंग्वेज में कहें कि सेमी Furnished और fully furnished का काम हम हमने आपको एक ए फोर शीट के ऊपर ही लगा के समझा दिया गया है कि अगर आप ये जो फ्लैट अभी मैं आपको वीडियो में जो दिखाऊंगा ये फ्लैट हमारा fully furnished है कि अगर आपको आ, सारा सामान हमसे नया परचेस करना है तो जैसा मैं आपको सैंपल दिखाऊंगा सिर्फ गिफ्ट आइटम छोड़ के वो सारी चीज़ आपको दोस्तों फ्लैट के अंदर मिलेगी। अगर आप सेमी Furnished में लेते हैं तो आपको क्या क्या चीज़ नहीं मिलेगी तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि सबसे पहला काम जो कुल्टिंग का काम है वो एक्स्ट्रा है, वो fully furnished का है। बेड एंड सोफा एक्स्ट्रा है, वॉल डेकोर एक्स्ट्रा है, शैंडिलियर एक्स्ट्रा है, इलेक्ट्रिसिटी मीटर एंड वाटर ही हम आपको जब आपकी रजिस्ट्री होती है तो उसके अकॉर्डिंग हम आपको बताएंगे इसका क्या चार्ज है। एक अलमीरा एक्स्ट्रा कि अगर आप फुल्ली लेते हैं तो उसके अंदर आपको एक अलमीरा एक्स्ट्रा मिल जाती है। अब रही बात आपके सेमी Furnished flat की, तो उसके अंदर आपको क्या क्या मिलेगा। दो अलमीरा हम बना के देंगे, तीन एलसीडी टीवी पैनल हम बना के देंगे, चिमनी लगा के देंगे, ऑल सीलिंग फैंस, ये सब कुछ हम आपको सेमी Furnished में करवा के देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले आपकी फर्स्ट एंट्री की, जो कि रहता है आपका ड्राइंग रूम एरिया। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कितना शानदार डेकोरेट किया गया है। यहाँ पे आसानी से अगर मैं दो पफी हटा देता हूँ तो छः से सात बंदे बहुत प्यार से दोस्तों आपके सोफे पे बैठ जाएंगे। अगर आप दो पफी पे भी सिटिंग कर देते हैं तो आराम से आठ से नौ गेस्ट आपके इस ड्राइंग रूम में दोस्तों बैठ सकते हैं। तो इसी बैठक के बाद अब मैं बात करता हूँ अगर आपके इंटीरियर की, तो आप पीछे देख सकते हैं कि जो आपका कुल्टिंग का काम है, जिसके साथ साथ हमने लूवर्स प्लस ग्लास वर्क किया हुआ है, लूवर्स का ग्रे कलर लगा रखा है। अब जस्ट ठीक इसके सामने बात करते हैं एलसीडी पैनल की, तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है बड़े साइज़ का। यहाँ पे आपका एलसीडी टीवी आ जाएगा। इस तरफ आपका मंदिर आ गया, टेम्पल एरिया, जहाँ पे आप आसानी से सोफे के ऊपर बैठ के अपना पाठ वगैरह, प्रेयर वगैरह जो भी आपको करना पड़े ईजी तरीके से दोस्तों कर सकते हैं। ऊपर आप देख सकते हैं कि कितना शानदार डेकोरेट किया गया है। अब बात करते हैं इस लिविंग रूम में रहने वाले सबसे शानदार काम की, जो कि रहता है इसका फॉल सीलिंग का काम। तो आप सबसे पहले डिज़ाइन नोटिस कीजिए कितना अच्छा डिज़ाइन है। अब उस डिज़ाइन के साथ साथ राइट और लेफ्ट दो फैन लगे हुए हैं और बीच में आपका शैंडिलियर दोस्तों आ जाता है। तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा ड्राइंग रूम एरिया। अब ड्राइंग रूम के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आपका किचन एरिया। अब किचन एरिया देखने से पहले एक छोटी सी चीज़ है कि इसके अंदर हमने फ्लोरिंग आप देख सकते हैं कि कितनी बेहतरीन करी गई है। एक काफ़ी अच्छे डिज़ाइन की फ्लोरिंग हम आपको इसमें करवा के दे रहे हैं टाइल्स के लिए। अब आपका किचन एरिया आता है, काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का किचन है। और बड़ा साइज़ कैसे मिला कि एल टाइप की बिल्डिंग है तो काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन भी मिल रहा है, प्लस काफ़ी अच्छा स्पेस भी मिल रहा है। अब किचन में सबसे पहला ये आपका रेफ्रिजरेटर स्पेस आ गया, नीचे पावर का स्विच आ गया आपका बीस एम्पायर का, और ये आपकी पूरी एल टाइप में किचन आ गई। किचन के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डबल मार्बल के साथ हम आपको पूरा का पूरा सेल्फ तैयार करवा के दे रहे हैं।
इस रोटेशन में आपकी वेंटिलेशन आ गई, खिड़की आ गई, इस तरफ आपकी साउंड लेग सिंक आ गई बर्तन धोने के लिए। इस डायरेक्शन में आपकी चिमनी आ गई जहाँ पे आपका गैस चूल्हा नीचे आ जाएगा। और अब आप पैनल्स देख सकते हैं कि कितना अच्छा ग्लास वर्क लग रहा है। नीचे भी पैनल्स आप देख सकते हैं कि वुडन के सारे तैयार करवाए जा चुके हैं दोस्तों। तो ये है पूरा का पूरा किचन एरिया। अब किचन एरिया के बाद अगर हम बात करते हैं आपके गेस्ट के कॉमन वॉशरूम एरिया की, तो आपको यहाँ से ड्राइंग रूम में कहीं भी वॉशरूम की एंट्री मीन्स एक हिडन एंट्री है जो कि आपके गेस्ट भी ढूंढते हुए थक जाएंगे। तो सबसे पहले आप काम देखो कि इसके ऊपर पूरा लूवर्स का काम किया गया है, काफ़ी अच्छा ये वुडन का काम है। अभी इसी लूवर के साथ आपका कॉमन गेस्ट वॉशरूम रहने वाला वो कैसे रहने वाला है आप यहाँ से देख सकते हैं। आपने इसको प्रेस करना है तो ये आपका आ जाता है कॉमन वॉशरूम। ये आपका कॉमन वॉशरूम है, स्क्वायर साइज का है, सारी फिटिंग सब कुछ करवा चुके हैं, bath fitting, sanitary fitting, mirror, हाथ धोने के लिए वॉश बेसिन, सब कुछ इसमें दोस्तों आपका आ चुका है। शावर लगाया जा चुका है, सब चीज़ आ चुकी है, गीजर फिटिंग सब कुछ हो चुका है। तो ये एक हिडन कॉमन गेस्ट वॉशरूम है जो आप देख सकते हैं कि किसी तरीके से आपकी वॉल को ख़राब नहीं कर रहा, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों ये। अब इसके बाद अब रह जाते हैं आपके तीनों के तीनों बेडरूम में। तो सबसे पहले चलते हैं हम इसके बाथरूम के लेफ्ट साइड वाले बेडरूम में। अब ये एंटर करते हैं दोस्तों इसके बेडरूम के अंदर। डायमेंशन बहुत अच्छा है। डायमेंशन के साथ साथ आपको इसमें देख सकते हैं कि किंग साइज बेड है। किंग साइज बेड लगने के बाद भी बहुत अच्छा स्पेस आपका दोस्तों बच जाता है। बैक की वॉल पे कुल्टिंग का काम है, प्लस एक स्टोरेज आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी बड़ी स्टोरेज आपको मिल जाती है। इधर की वॉल पे आपका वेंटिलेशन आ गया, ऊपर विंडो एसी और नीचे नेचुरल एयर के लिए पूरी विंडो है। फॉल सीलिंग की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। और डिज़ाइन के ठीक बात करेंगे सामने तो यहाँ पे भी आपका एलसीडी पैनल आ गया, टीवी बड़े आराम से लग जाएगा। और ये दोस्तों आपका मास्टर बेडरूम है, तो यहाँ से आपका ये अटैच वॉशरूम रहने वाला है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा इसका भी साइज़ है और इसके अंदर भी हमने सारे इक्विपमेंट की फिटिंग्स करवाई जा चुके हैं दोस्तों। अब ये था दोस्तों इसका फर्स्ट बेडरूम। और फर्स्ट बेडरूम से बाहर निकलते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसका वॉल है इसके ऊपर भी जो काम किया हुआ है काफ़ी अच्छा है। मीन्स इस वॉल को भी हमने फ्री नहीं छोड़ा है, काफ़ी अच्छा इस पर भी interior design कर दिया है। इसके बाद मैं चलता हूँ इसके सेकंड बेडरूम में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बेडरूम आप यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए, क्योंकि इसके अंदर हम आपको बना के दे रहे हैं एक्स्ट्रा स्टडी टेबल। तो स्टडी टेबल के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ इसके भी इंटीरियर की, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि किंग साइज बेड लगाया जा चुका है। बेड के पीछे यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा इंटीरियर का पार्ट आ गया और इस डायरेक्शन में आपकी अलमीरा आ गई और अलमीरा के ठीक सामने आपका study table plus LCD panel. काफ़ी अच्छी वॉल लग रही है दोस्तों ये। ऊपर आपके बुक सेल्फ हो गया या गिफ्ट आइटम रखने के लिए एलसीज आपको हमने सेल्फ बना के दे दी गई है। इस दीवार पे भी आपका वेंटिलेशन के लिए ऊपर विंडो एसी और नीचे पूरी की पूरी विंडो आपका एयर नेचुरल एयर के लिए, नेचुरल व्यू के लिए आ गया। फॉल सीलिंग की यहाँ की बात करेंगे तो यहाँ पे भी डिज़ाइन देखिए, एक नंबर का डिज़ाइन है।
ये तो दोस्तों इसका सेकंड बेडरूम। अब सेकंड बेडरूम के बाद बात करेंगे इसके थर्ड बेडरूम की, जो कि रहने वाला है एल टाइप कॉर्नर बालकनी के साथ। तो फटाफट से देखते हैं इसका भी ये थर्ड बेडरूम भी। अब इसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि शानदार किंग साइज बेड, पीछे कुल्टिंग का काम आ गया, राइट साइड में ड्रेसिंग का पार्ट आ गया और लेफ्ट साइड में पूरी स्टोरेज आ गई। स्टोरेज भी काफ़ी अच्छी बड़ी है, जहाँ पे आप आपके बड़े कपड़े बहुत आसानी से दोस्तों रख सकते हैं। फॉल सीलिंग की बात करेंगे तो यहाँ भी एक बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है और यूनिक डिज़ाइन के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ इसके भी एलसीडी पैनल की, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा एलसीडी पैनल है, जहाँ पे आप आसानी से 32 या 40 इंच का टीवी बड़े प्यार से दोस्तों लगा सकते हैं। अब बात करेंगे इसके भी वेंटिलेशन की, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि विंडो एसी का प्रोविज़न हो गया, नीचे नेचुरल के लिए विंडो होगी। और अब दिखाता हूँ मैं आपको इस बिल्डिंग के या आपके इस फ्लैट की सबसे मज़ेदार चीज़ जो कि रहने वाली है एल टाइप की हमारी बैल्कनी। तो यहाँ से दोस्तों एंट्री कर जाते हैं हमारी एल टाइप की बैल्कनी के अंदर। आप यहाँ से देख सकते हैं कि काफ़ी कितना अच्छा स्पेस है, पूरी की पूरी एल टाइप की बैल्कनी है। इस तरफ में आपका वॉशिंग एरिया रखा गया है बिल्कुल सेपरेटली, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे स्विच और टैप दोनों काम करवा के देंगे। ये पूरी आपकी वॉशिंग मशीन आ जाएगी और ये पूरी बैल्कनी। अब इस बैल्कनी के अंदर एक्स्ट्रा काम क्या हम आपको करवा के दे रहे हैं, आप नोटिस कीजिएगा कि ये ऊपर का थड़ा है जहाँ पे आप अपने गमले दोस्तों लगा सकते हैं, क्योंकि जितना हरा भरा आपका घर रहेगा दोस्तों उतने ही पॉजिटिव वाइब्स आपके घर के अंदर आएंगे दोस्तों। तो ये पूरा का पूरा थड़ा है जहाँ पे आप अपने गमले लगाएंगे जो कि ऊंचे ऊंचे दिखेंगे, तो आपकी बालकनी बहुत ही अच्छी लगेगी, हरी भरी लगेगी। और नीचे फ्रंट में वही रोड है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था दोस्तों। तो ये पूरी की पूरी एल टाइप बालकनी है जो कि आज आपको मिलने वाली है इस 3BHK flat के अंदर, जो कि हमने आपके लिए तैयार करवाया गया है दिल्ली शहर के उत्तम नगर वेस्ट मेट्रो से सिर्फ 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे। कोई जिगजैग नहीं है। कल को अगर आपका कोई गेस्ट भी आता है तो आपने उसको बहुत ज़्यादा नहीं समझाना है, सिर्फ मेट्रो स्टेशन उत्तम नगर वेस्ट से नीचे उतरेंगे, पिलर नंबर 706 से अंदर आएंगे और अंदर आके आपने कहीं नहीं मुड़ना है, स्टेट पे आप आएंगे तो ये बिल्डिंग आपकी दोस्तों एल टाइप की आ जाती है। और इसी रोड के ऊपर हमने 2BHK L type corner भी बनाया दोस्तों। अगर आपको वो भी 2BHK में भी एल टाइप कॉर्नर का फ्लैट चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। उसके लिए भी आप हमारे नीचे स्क्रीन पे दिए नंबर पर कॉल करके डिटेल दोस्तों ले सकते हैं। बाकी ये था मेरा आज का 3 बेडरूम का set L type corner building के साथ। तो कैसा लगा फ्लैट कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी है, 90% Home Loan इसके ऊपर उपलब्ध है, आपको पक्की रजिस्ट्री आपको मिल जाती है दोस्तों। तो फटाफट आइए, वेट मत कीजिए, क्योंकि 4 ही floor बिल्डिंग के अंदर होते हैं जो कि इमीडिएट। और एल टाइप के तो वैसे ही बहुत डिमांड है दोस्तों, क्योंकि वेंटिलेशन के अकॉर्डिंग हर कोई परिवार खुला खुला घर चाहता है दोस्तों। ये तो ये जो खुला खुला घर है आपका वेट कर रहा है आपके विजिट का, आपकी अपॉइंटमेंट का। तो अपॉइंटमेंट के लिए आपने सिर्फ नीचे स्क्रीन पे नंबर पे कॉल करना है, बात करनी है और इस फ्लैट की विजिट दोस्तों बुक करनी है। लिमिटेड फ्लैट्स हैं, 4 में से ऑलरेडी 1 या 2 बिक भी चुके हैं जो कि हम अंडर कंस्ट्रक्शन में ही बेच देते। तो लिफ्ट आपको मिल रही है, कार पार्किंग मिल रही है, तो जल्दी से आइए, इस फ्लैट को अपना बनाइए और अपने दोस्त लवी ठाकुर को इस वीडियो से दीजिए इजाज़त। मिलेंगे अपनी नई कंस्ट्रक्शन में, नई बिल्डिंग में, नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, रब राखा, जय हिंद।